आसुरी गुणों की चर्चा करते हुए भगवान कहते हैं, पहला आसुरी गुण है दंभ। दंभ यानी कि पाखंड, हिपोक्रेसी। श्री शंकराचार्य जी का कहना है कि आप जो नहीं हैं, यानी अधार्मिक होते हुए अपने आप को धार्मिक दिखाना, स्वयं को वस्तु स्थिति से अन्यथा दिखाना, यानी आप जो नहीं है वो बार बार आप दिखाते हैं, ऐसा व्यक्ति बड़ा ही निम्न स्तर का होता है। यानी कि आप जो पाखंड कर रहे हैं, जो मुखौटे पहने घूम रहे हैं, यह अत्यंत निम्न स्तर का काम होता है, ये उच्च स्तर का काम नहीं होता है। तो ऐसा व्यक्ति क्या करता है? ऐसा व्यक्ति पाखंड में ही डूबा रहता है, यही उसकी जिंदगी हो जाती है। तो उसके जो खतरनाक उद्देश्य हैं, जो बुरे दुष्ट संकल्प हैं, उन्हें पूर्ण करने के लिए, घातक उद्देश्यों की पूर्ति के लिए वो ऐसे ऐसे चेहरे बनाता है। तो आप चेहरे बदल रहे हैं सुबह से शाम तक अगर देखा जाए। हर व्यक्ति जो नहीं है वो दिखाने की कोशिश करता है। ऑफिस में व्यक्ति का एक अलग रूप दिखता है, घर में पत्नी के सामने एक अलग रूप दिखता है, बच्चों के सामने एक अलग रूप दिखाई देता है, समाज के सामने अलग रूप है, फ्रेंड्स के सामने अलग रूप है, अलग अलग मुखौटे पहना व्यक्ति घूमता है। सुबह से शाम तक भी चेहरों में बदलाव आ जाता है। हर सिचुएशन में लोग बदलते हैं, लोग चेंज होते हैं। अगर किसी से ये पूछा जाए कि तुम वास्तविकता में कौन हो, तो शायद इतने रूप बदलने वाला व्यक्ति, जिसे हम कहते हैं गिरगिट, गिरगिट के लिए बोला जाता है बड़ी जल्दी जल्दी रूप बदलती है। तो ऐसा व्यक्ति जो गिरगिट की तरह हो, जिसके अंदर एनिमल इंस्टिंक्ट्स हो, तो एक पशु की भांति जो बार बार रूप बदलता है, बार बार चेंजेस लेकर आता है, ऐसा व्यक्ति जो है उसे पाखंडी कहा जाता है। मैं कौन हूं उसका कुछ नहीं पता। आध्यात्मिकता की शुरुआत ही होती है मैं कौन हूं, मेरी आइडेंटिटी स्प्लिट नहीं, एक होनी चाहिए, just one identity, not multiple identities. Shri Ram सरल हैं, एक है, एक चेहरा, और रावण दशानन, असंख्य चेहरे हैं। दस क्यों बोला गया? दस इसलिए बोला जाता है, दस बोलने का मतलब हुआ कि दस से आगे की संख्या नहीं, बाकी संख्याएं उसके आगे सिर्फ जुड़ती ही जुड़ती हैं। दस मैक्सिमम है, मतलब इतनी मैक्सिमम जिसके चेहरे हों। तो चित्त की अवस्था भी ऐसी ही है लोगों की, मन भी ऐसे ही बदलता रहता है, बार बार रूप रंग चीजें ऐसे मुखौटे लेकर आता है, ऐसी चीजें लेकर आता है, बदलता रहता है। झूठ के लिए हजार उपाय करने पड़ते हैं और सत्य सत्य एक होता है। लोग छिपाने की कोशिश करते हैं अपना असली व्यक्तित्व। अगर आप सोचते हैं कि आपका असली व्यक्तित्व छुप जाएगा तो वो नहीं छुपता। आप बाहर से ड्रामा कर रहे हैं अच्छाई का। आप किसी से मिले और कहा मिलके बड़ी प्रसन्नता हुई, कितना अच्छा लगा आपसे मिलके, लेकिन आपकी इंटरनल फीलिंग्स, इनर फीलिंग्स कुछ और कह रही हैं। अब जो इनर फीलिंग कुछ और कह रही है वो आपके चेहरे पर आ जाएगा तुरंत, दूसरा व्यक्ति उसको देख लेगा। यानी आपका अंदर का व्यक्तित्व झांक जाता है, बाहरी व्यक्तित्व छुप जाता है। इसलिए 99% मौके पे जो दूसरे आपके बारे में बोलते हैं वो ज्यादातर सच निकलता है, क्योंकि आप अपने आप को वॉच नहीं कर रहे हैं, दूसरा वॉच कर रहा है कि इसके कैसे चेहरे बदल रहे हैं, तो दूसरा उसको देखकर तुरंत बता देता है। आपको अपने अंदर परिवर्तन लेकर आना है, याद रखिए। पाखंड में मत पड़िए, बहुत परतें होती हैं पाखंड की, झूठ बहुत होते हैं, लेकिन सच अकेला होता है, सत्य सरल होता है, इसलिए सीधा साधा आदमी भी सच से काम चला लेता है। लेकिन झूठ, उसके लिए चतुरता चाहिए, दिमाग चाहिए, और ऐसा दिमाग वाला व्यक्ति ही झूठ को आगे कैरी फॉरवर्ड कर सकता है, आगे लेके जा सकता है, दूसरे को भी दे सकता है। आपने सत्य की राह पर चलना है अगर परमात्मा तक पहुंचना है। आसुरी संपदा वाले कभी परमात्मा तक नहीं पहुंच सकते, वो जा ही नहीं सकते हैं। यहूदी कहानी है एक, बालशेम कहते थे कि परमात्मा हमें खोज रहा है, मनुष्य तो इतना कमजोर है, वो क्या परमात्मा को खोजेगा, परमात्मा हमें खोजते हैं, वो हमें ढूंढ रहे हैं। तो उनके शिष्य कहते हैं कि ऐसे कैसे संभव है, ये तो हो ही नहीं सकता। परमात्मा अगर हमें खोज रहे हैं और वो शक्तिशाली हैं तो हमें अब तक क्यों नहीं खोज पाए, वो क्यों भटक रहे हैं, क्यों नहीं हमें पहचान पा रहे हैं? तो बालशेम ने कहा, तुम्हें पकड़े तो पकड़े कहाँ, इतने तो मल्टीपल चेहरे हैं तुम लोगों के, बार बार मन तुम लोगों का बदलता चला जाता है। क्या पहचान, क्या आइडेंटिटी, पारे की तरह छटक जाते हो। कोई तो आइडेंटिटी हो, भगवान मिले तो किसी एक आइडेंटिटी से, किसी एक क्रिस्टलाइज पर्सनैलिटी से। अभी तो सब कुछ स्प्लिट है। तो ऐसा व्यक्ति जो पाखंडी है, स्प्लिट पर्सनैलिटी है, तरह तरह की पर्सनैलिटी लेके घूमता है, लोगों को रोग हो जाते हैं, मानसिक रोग जो पाखंड में पड़ते हैं, धीरे धीरे उन्हें मनोवैज्ञानिकों से चिकित्सा लेनी पड़ती है। क्यों? क्योंकि आपने बहुचित्त कर दिया, मल्टीपल पर्सनालिटीज अपनी कर दी, और ऐसी मल्टीपल पर्सनालिटीज वो कहीं फिट नहीं होती और ना ही ऐसा व्यक्ति प्रसन्न रहता है। तो अपने आप को ठीक कीजिए, ये जो दंभ है, जो पाखंड है, हिपोक्रेसी है, इसको ठीक करें। इसे आसुरी गुण बताया गया है। भगवान श्री कृष्ण कहते हैं यह आसुरी गुण है। दूसरा गुण भगवान कहते हैं दर्प और अहंकार। आपके पास आपका धन, आपकी जनशक्ति, आपका सौंदर्य, आपकी वाणी, आपकी चीजें, उन सब का जब घमंड हो जाता है व्यक्ति के अंदर, एक दर्प जिसे कहेंगे, एक अभिमान हो गया, तो एक व्यक्ति के अंदर एक कल्पना बन गई कि मैं तो बड़ी उच्च अवस्था का हूं, मैं तो बड़ा ऊंचा हूं, ऐसा मन में एक गलत काल्पनिक भाव मन में बना लिया। अब एक की जो काल्पनिक भाव है या अभिमान है काल्पनिक, ये व्यक्ति की आंतरिक शांति को भंग कर देता है। आंतरिक शांति नहीं रहती उस व्यक्ति के अंदर। साथ ही साथ में वो अपनों से दूर हो जाएगा, उसके अपने उसका त्याग कर देते हैं, नहीं रहते उसके साथ, अकेला, नितांत अकेला और अपने अभिमान में ही जीता रहता है। यहाँ पर भगवान ने दर्प और अभिमान दो शब्दों का प्रयोग किया है। दर्प यानी जो आप नहीं है, आप वैसा समझने लग जाएं और घमंड में आ जाएं। कई बार ऐसा होता है कि दूसरा व्यक्ति चापलूसी करके या आपको बातों में घुमा के, मक्खनबाजी करके आपके अहंकार को इन्फ्लेट कर दिया जाता है, उसको बढ़ा दिया जाता है। लोग बैलून की तरह आपको फुला देते हैं, अहंकार बैलून की तरह फूल जाता है और आपको क्या लगता है कि मैं पता नहीं कितना बड़ा योगी, मैं कितना बड़ा महात्मा, मैं तो बहुत अच्छा आदमी हूँ, मैं तो बहुत अमीर आदमी हूँ, या मैं बहुत सुंदर व्यक्ति हूँ, ऐसे झूठ झूठ लोग बोल देते हैं। इससे क्या होता है, आपका दर्प बढ़ता है। अहंकार तब होता है, अभिमान जिसे ईगो कहते हैं, जब आपके पास चीजें हैं और आपको पता भी है, आपको पता है आप सुंदर हैं और दूसरे भी उसको बता रहे हैं, आपको पता है आपके पास धन है और दूसरे भी कह रहे हैं, इज्जत दे रहे हैं आपकी, बहुत आप रिच हैं, तो जो अहंकार आता है, घमंड आता है, वो ईगो, अभिमान कहलाता है।
दर्प यानी इतनी चीजें नहीं है लेकिन दूसरे ने बोल बोल के आपको फुला दिया। अभिमान का मतलब है आपके पास चीजें हैं और दूसरे लोग आपको चढ़ा भी रहे हैं। तो जो आपका दर्प है उसको तो फिर भी समझा बुझाकर चेताया जा सकता है कि लोग उल्लू बना रहे हैं, आपका बेवकूफ बना रहे हैं, इतना भी धन नहीं है, इतने भी आप बुद्धिमान नहीं हैं, इतने भी आप सुंदर नहीं हैं, आप हैं लेकिन इतने भी नहीं हैं जितना लोग आपसे मक्खनबाजी करके आपसे काम निकलवाना चाहते हैं। लेकिन अगर कोई वास्तविकता में वो व्यक्ति बड़ा ही बुद्धिमान है या बहुत बड़ा धनी या बहुत बड़ा धार्मिक है, ऐसे व्यक्ति को दूसरे लोग जो चढ़ाते हैं यानी अहंकार दिला रहे हैं, वो जो अहंकार हो गया उस समय उस अहंकार को तोड़ना मुश्किल हो जाता है, क्योंकि वो वास्तविकता है आपकी। नम्रता नहीं आ पा रही। वास्तविकता में आप अगर देखा जाए, आप उस चीज को देखकर और ज्यादा फूलते चले जा रहे हैं। भगवान कहते हैं कि जब आप घमंड में होते हैं तब आप नीचे गिरते हैं। जैसे कोई लहर उठती है सागर से, अगर वो फ्रीज हो जाए, उसको फ्रीज कर दिया जाए तो वो वापस सागर में नहीं मिल सकती, उसको तरल होना होगा तब वो सागर में मिलेगी, उससे पहले नहीं मिलेगी। तो जो आसुरी वृत्ति का व्यक्ति है वो अकड़ कर चलेगा, वो घमंड में चलेगा, अरे मेरे पास तो इतनी पावर है, मेरे पास ये है, मेरे पास वो है, वो घमंड में चलता है। और परमात्मा को घमंड किसी का नहीं पसंद। राम का संघर्ष जो हुआ है वो रावण के साथ हुआ है। रावण राम से लड़ रहा है। अहंकार लड़ता है हमेशा परमात्मा से, ये याद रखिए। ईगो हमेशा लड़ता है परमात्मा से। इसी ईगो को जो दे देता है परमात्मा के चरणों में, वही व्यक्ति धन्य हो जाता है, वही भक्त हो जाता है।
शिवरात्रि का अवसर सामने है और हम सब भगवान शिव के लिए कहते हैं कि शिव समान कोई दाता नहीं, विपद विदारण हार, लज्जा मेरी राखियो हे शिव नंदी के असवार। इसलिए आनंद देने वाले शिव हैं, संकट मोचक शिव हैं। और जब किसी से कुछ भी नहीं बन पाए, कोई भी आराधना सफल ना हो पाए, आखिर में आदमी कहता है शिव की शरण में चलें, महामृत्युंजय का जाप करें तो हमारे कष्टों का निवारण हो।
तो ऐसे भगवान शिव की आराधना का अवसर है शिवरात्रि। और शिवरात्रि में मन चाहा वरदान पा सकते हो, अपने कष्टों से मुक्ति पा सकते हो। और शिवरात्रि से दो दिन पूर्व का कार्यक्रम हम लोगों ने रखा है, जिसमें आप लोग यहाँ ध्यान में भाग लेंगे। और शिवरात्रि वाले दिन जहाँ रुद्राभिषेक करने का अवसर भी मिलेगा, शिव का यज्ञ करने का अवसर भी मिलेगा, शिव satsang में भी आप लोग भाग ले सकेंगे और यहाँ देव दर्शन भी कर सकेंगे।